और आगे बात करते हैं रजिस्ट्रार आफिस में हुए हंगामे की 20 अपरिल को राची रजिस्ट्रिक कार्याले के बाहर अधिवाकताओं ने जम कर हंगामा किया बस इतना था कि वहां काम करने वालों के साथ हात अपाई नहीं हुई बाकि सब कुछ हो गया तो सबसे पहले य सब रजिस्ट्रार से धक्का मुक्की अगरा बाबू का सच से सामना महिला कर्मियों पर भी घूस्थोरी का हा रोप सब रजिस्ट्रार की जेब में डाल दिये पंदरा हस्था वकील वर्सेस अधिकारी कि ये तस्वीरे राची के रजिस्ट्री ऑफिस के बाहर की है राची सिविल कोट के अधिवक्ताओं का पूरा कुन्बा पहुचा रेखिस्ट्री ऑफिस के बाहर हंगामा करने लगे। आरोप लगाए गया कि सב रजिस्ट्रार और बड़ा बाबू हर काम के लिए घूस माँगते हैं। वकील हंगामा करते करते अंदर घूस कर बड़ा बाबू से पूछ दिया, बोलिये कितना पैसा चाहिए, वकिल उन्हें जलील करने। फिर एक महिला कर्मी से भीड़े, उन पर भी घूज लेने का आरोप लगाने लगे। चेप में 15,000 रुपए डाली और फिर पूछा बताईए, काहे इतने घूज लेते हैं। खाली पूछा भर नहीं, धक्का भी दिया, मुक्का भी दिया, मतलब धक्का मुक्की करी मारपीट नहीं। एक रजिस्ट्री दिया, जिसमें इन्होंने पैसा लेके किया। ठीक है? अब क्या है? आप लोग यहां इतने अधिवक्ता और इतने अननागरिक है। जिसमें से अगर एक भी अधिवक्ता और एक भी नागरिक, आज बोल दे इनके सामने कि रजिस्ट्री उफिस में, रांची के रजिस्ट्री उफिस में, चाई है, और किसी रजिस्ट्री उफिस में, बीना पैसा क्या दिया, इंका अर्दली है। किसका पैसा लेता है किसका पैसा लेता है कि tisका लेटा अब हैसा कुल सिरस्थ tvåol लेता है वह और सुर्वाना बना रहा है कि हम मीटिंगm से हमारा आपको बातिया हम सी एक चीजी में देभर भूमई में किसी भी पर्खार का को भी खाता नंबर पुल नंबर को चेक किया जा सकता था लेकिन यह लोग जान बूच करके हां से उसको बंद कर दिये हैं थाकि पैसा की अगवाई यहां नो कर सके पैसा की उगाई यहां कर सके रजिस्ट्रार भी फूल कॉन्फिडेंस में आपा नहीं खोल बस मुस्कूराते रहे वकील धकेलते रहे रजिस्ट्रार हसते रहे फिर बोले हम पर गलत प्रेशर बनाया जा रहा है हम गयर मजरुए का जो प्रतिबंदित सुची में दर्ज नहीं है अगर उसका रजिस्ट्री शुरू कर दें कोई हला नहीं हो इनको रिक्वेस्ट किया कि सारा हमको जो फुराना जो रजिस्ट्री का अपने फीस जमा कर दिया है वह हम उसको एस सून एस पॉसिबल इस भीड में आम लोग भी आम लोग बोले हम तो यूगों यूगों से रजिस्ट्री के लिए घुश देते ही रहें अभी भी दे रहें अचानक से यह वकील लोग काहे रेस हो गया है समझ ही नहीं पड़ रहा है सायद उनके भी पेट पर लात पड़ रही होगी हम तो आम लोग हैं इतने दूर की समझ नहीं पाते हैं रांची से न्यूज 11 भारत के लिए दीपक उराओं की रिपोर्ट तो यह रिपोर्ट हमने 20 अपरिल के आपको दिखाई है जब रजिस्ट्रार ओफिस में हंगावा हुआ वकील और अधिकारी आमने सामने नजर आए अभी के जो ताज़ा अपडेट है वो हम आपको बताते हैं कि रांची के केचैरी रोड इस्देट रजिस्ट्री कारियाल के डिप्टी रजिस्ट्रार वैभो मनी त्रिपाथी और राची जिलाबार असोसियेशन के सचीव संजय विद्रोही की लिखित शिकायत पर दर्ज मामले में एक दूसरे पक्ष पर आरोप लगाए गए हैं पहले मामले में जिप्टी रजिस्ट्रार ने 20 अपरिल के दिन में कारियाले में घुसकर वकीलों द्वारा बिना वज़ा हल्ला हंगामा करने महिला करमचारियों के साथ दुर्वरभार और मानहानी का आरोप लगाया कहा गया है कि जिलाबार असोसियेशन के सचीव संजय कुमार विद्रोही सचीव प्रशासन पवन रंजन खत्री 30 से 35 लोगों के साथ जिला निबंधन कारियाले पहुँच कर हंगामा किया करमचारियों को धमके दी गई और परिसर में घंटों तक आराजक महौल बनाए रखा महौल को शान करने के प्रयास करने के दौरान भीड को मुझे मार डालने के लिए उकसाया गया और दूसरे मामले में राची जिलाबार असूसियेशन के सचेव संजय विद्रोही ने डिप्की रजिस्ट्रार पर कारियाले में भष्टचार की शिकायत करने पर अपमानित करने और करमचारियों को उकसा कर मार पीट का आरोप लगाया है तो ये दो प्रात्मी की दर्च कर आई गई है और माय साथ सयोगी शाहनमाज अक्तर बने हुए है शाहनमाज ये होल हंगामा हुआ रजिस्टरार ओफिस में वकील वर्सेज अधिकार ये आमने सामने थे और अब दो प्रात्मी की भी दर्च कराई गई है इस पूरे मामले में हाँ दोनों तरफ से प्रात्मी की दर्च कराई गई है और दोनों तरफ की अपने अपने तर्क हैं अपना आरोप है सबसे पहले तो ये कि डिप्री रजिस्टर वेभम मनीतिर पाठी ने जो अपाय यार दर्च कराई है उसमें ये कहा गया है कि बजिलाबार एसोसेशन के में हंगामा किया जब महिला जो कर्मचारी हैं वो भी दाश्रत में रही बहुत सारे जो लोग रजिस्टरी कराने आये थे वो भी डरे समय रहे काफी देर तक हंगामा वो जिलाबार एसोसिशन के तरफ से किया गया है और उन्होंने एक खास बात अपने बाइट में बयान में कही थी उस दिन जिसको बहुत ही नोटिस करने की जरूरत है उन्होंने काया कि यह हंगामा इसलिए है कि जो परतिबंदित सुची की जो गयर मज़रुवा जमीन है अगर उसकी रजिस्टरी हम करना शुरू कर दें तो फिर यह कोई हंगामा नहीं होगा यह जो लोग हंगाम कर रहे हैं यह इसलिए कर रहे हैं कि जो परतिबंदित सुची हर जिले में होती है राची में भी है इसमें घर मज़रुवा जमीन को में वैसी जमीनों को डाला गया है जिसमें कुछ-कुछ लीगलेटिय विबाद है तो इसके वज़े से यह वकीलों का जो संग है वो रहा है और जल्द से जल्द इस पर जाच होने चाहिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका शेयर नमाज तमाम जानकारियों के लिए और खबरों में मेरे साथ फिला लेता ही नमस्कार लाइक अंड शेयर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन निउस लावन भारत सच है तो दिखेगा